अब को मैं अपील करना चाहता हूँ कि एक भी व्यक्ति दिल्ली का न छुट जाए जिसके पास नरेंद्र मोदी का फोटो और कमल का निसान लेकर भारतिय जन्ता पार्टी का कारेगता ना जाए। मोदी जिने भारत माता के एक सच्चे सपूत नाटे पांच साल में जो काम किये है वो लेकर हमने घर घर जाना है। मित्रो दिल्ली के चुनाव का मुद्दा क्या है। जेर सारे मुद्दे हैं मगर दिल्ली में एक चर्चा बहुत चल रही है कि वह ये चुनाव तीन महिने की सरकार वाला चुनाव है या साथ महिने की सरकार वाला चुनाव है। और मित्रो चुनाव साथ मैने की सरकार वारा लड़ना चाहिए। मैं दिल्ली की जन्ता को भी कहता हूँ। साथ मैने पहले आपने सरकार चुल दी आप पार्टी की। उसके पहले 10-15 साल तक कॉंग्रेस पार्टी जी। इन्होंने क्या किया जरा हिसाब मागे उनसे। अभी अभी जन्ता के कल्यान के सारे पैसे अख़बारों में एड़टाइज में देख रहे हैं। स्रिमान केजरिवाल का बड़ा बड़ा फोटो हम देख रहे हैं। ये सुरू कर दिया वो सुरू कर दिया ये कर दिया बदाईयो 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 बईया पांच साल हुए समाप्त क्या किया वो तो बता हो जरा अब पांच साल के बाद सुरू कर रहे हो आपको भी मालूम ये समाप्त नहीं करना है मैं दिल्ली की जंटा को कहना चाता हूँ, पांच साल से सरकार चली, उस ने क्या किया, ये आपको हिसाब माँगना चाहिए केजरिवाल से, अभी ये जो कह रहे हैं, वो सारी चीजे उनको भी मालूम है, पूरी नहीं करनी हैं, इसलिए कह रहे हैं मित्रो जहां तक नरेंद्र मोदी का सवाल है हमने कहा था हमने कहा था कि अनधिकृत कॉलोनिय को अधिकृत बनाएंगे लोगों को अपने घर का मालिक बनाएंगे दोजार उन्नीस में कहा था उन्नीस समाप्त होते हुते इस सरदार हर्दिप सिंग्पूरी यहां बेठे है मोदी जी ने उनको आदेश दिया और उन्होंने अनधिकृत कॉलोनिय को अधिकृत बनाने की सुरुवात कल रधिश्ट्री करकर कर दी मैं कहेना चाहता हूँ भार्थ ये जन्टा पार्टी के कारकरताओं को अनधिकृत कॉलोनिय के 40 के 40 लाग लोगों तक आप जाईए और बताईए कि नरेंदर मोदी जी ने इस मित्रों सीच दंगे सिखों पर जो नर्टंगार हुआ 84 के 50 के अंदर उसके अंदर 3300 से जादा सिख भाई और बेनों को कटले आम कर दिया कॉंगेर की सरकारे उनके गाव पर मरहम नहीं लगाती नरेंदर मोदी सरकार आई रागना सिंग गुरू मंत्री से हर परिवार को ढूं ढूं कर 5 लाग का मुआवजा देने का काम ये भारतिय जंता पार्टी की नरेंदर मोदी सरकार और जो दोसीटे वो भागते भीरते जे उनको पकड़ कर जेल की सलाकों के पीछे तिहाड में भेजने का काम भी नरेंद्र मोधी सरकार ने करतारपूर साहिब का कोरिडोर का नीव रखने क्या काम भी भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया प्रजान मंत्री आवास योदना केजरिवाल जी ने यहां लागू नहीं होने दी नड़्ला जी ने कहा प्रजान मंत्री पीएम जय योदना आईसमान भारत योदना भी लागू नहीं होने दी फिर भी 35,000 जुग्गी जोपडियों के स्थान पर पक्का मकान देने का वादा नरेंद्रम होदी जी ने निभाया है एक सो साथ जेजे क्लस्टर का सर्वेश शुरू हो गया है पचासी अजार जुग्ग्यों में रहने वाले दिल्ली के निवासी उसके मालिक बनेंगे उनको वहाँ पक्का मकान मिलेगा अत्रिक 184 जुग्गी समूं को भी हम करेंगे द्वारका में भारत बनना पार्क बनाया साइकल ट्रेक बनना है अमदाबाद में आपने साबरमती रिवर फ्रंट देखाओगा ऐसा ही यमुना का रिवर फ्रंट जमना जी के किनारे बनना है मैं मेरे पुरुवान चलके भाईयों बेनों को कहना चाता हूँ एक बार यमना जी पर अगर रिवर फ्रंट बन जाता है छट पुजा करने के लिए आपको कोई अस्थाई सेज की जरूरत नहीं पड़ेगी लाखो लाखो लोग वहाँ छट पुजा कर पाएंगे मित्रो मेट्रो को बढ़ाने का काम किया 116 किलोमिटर नई लाइने बिचाई करीब 70 किलोमिटर नए रूट और बना रहे हैं 112 किलोमिटर का लोकारपन किया जा गया है लगब 11,000 करोड उप्या इसके लिए करा अमरूद प्रकल्प के तहट 18 पकल्प 802 करोड के करें एंटी पीसी का धर्मल प्लांट बहार निकाल कर हवा को सुध्ध करने के लिए बड़ा काम किया रैपीड ट्रांस्पोर्ट रेली उद्ना पर काम किया डीडी ये ने लेंड पुलिक पास करकर बहुत बड़ा काम किया असी घाओं को सहरी घाओं का धर्जा दिया असी घाणों में विजली पानी की सुभीदाय भी पहुँचाई धेर सारे काम करें स्मार्ट सिटी, स्वच भारत मिशन, अन्तियोदय मिशन, प्रधानमंती आवास योदना अर्बन, रदय, रेरा कानून, डेर सारे काम करें मैं केजरी वालदी को पुछना चाहता हूँ हम तो हमारे काम लेकर जाएंगे मगर भईया केजरी वाल, आपने क्या किया जरा हिसाब किताब बताईए तो आपने कहा था, 20 कॉलेज बनेगी मैं दुर्मीन लेकर ढून रहा हूँ कॉलेज कहां गई, मालूम नहीं पड़ती 5000 से ज़्यादा स्कूल बनाने वाले थे मैं चस्मा चड़ा कर देख रहा हूँ स्कूले कहां गई, मालूम नहीं पड़ता है अस्पताल बनाने की बात करी थी अंत में एक मोडेल का फोटो दिल्ली वालों को देखा दिया दिल्ली वालों को जहां सा देना आप चाहते थे तीनों नगर निगमों को दस जार करोड उक्या की घांट रोकर उनको फेल करने का सड़ी अंत्र किया मगर मैं प्रसंसा करना चाहता हूँ नगर निगम के हमारे भाईयों बेनों की उन्होंने स्वच्छ दिल्ली का भ्यान फिर भी अपने बूते पर चालू रखा है केजरीवाल का सयोग न होने के बाद में युआ फ्री वाइफाई की राह देख रहे हैं 15 लाथ सीसी टीवी कैमरे लगने थे उसकी भी राह देखते हैं अनुबंदि सिख्षक को पक्का करना था अनुबंदि कर्मचारियों को पक्का करना था उसकी भी राह देख रहे हैं प्रदूशन कम करने की चगे प्रदूशन आपने बढ़ा दिया और हम जो देना चाहते थे उसमें भी आप रुकावट बने हो केजरीवाल जी दिल्ली की जन्ता अब आपको जान गई मित्रो अभी अभी प्रदान मंत्री जी CAA को लेकर आए प्रदान मंत्री जी ने सिखिजन सिप एमेंडमेंट एक्ट को कैबिनेट के अंदर मंजूर दी लोगसभा ने प्रारित किया केजरीवाल ने जन्ता को गुमरा करकर कॉंग्रेस पार्टी ने विसेज कर राहूल बाबा और प्रियंका वाडरा ने जन्ता को गुमरा करकर दंगे करवाने का काम किया है मित्रो चाहता हूँ क्या आप चाहते हैं कि ऐसी सरकार आए जो दिल्ली में अपनी राजनिती के कारण दंगे कराए और क्या बुरा ही ऐसी है मैं आज सारे कारेकताओं को पुछना चाहता हूँ मुझे बताओ पाकिस्तान अफगानिस्तान और बांगलादेश से जो दली सरनार्दी आए गरीब सरनार्दी आए शीफ सरनार्दी आए है उनको नागरिस्ता मिलनी चाहिए और नहीं मिलनी चाहिए और जोर से बोलो मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए 70-70 साल से महात्मा गांधी का वादा था आपने पुरा नहीं किया आपने हिम्मत नहीं जी नरेंद्र मोदी जी ने पुरा किया आप देश की माइनोरीटी को भड़का रहे हो कि आपकी नागरिक्ता चली जाएगी मैं माइनोरीटी के भाई और बेनों को कहना चाहता हूँ CAA से किसी भी देश की माइनोरीटी नागरिक्ता जाई नहीं सकती क्योंकि CAA में नागरिक्ता लेने का प्रावधान ही नहीं मगर मित्रो मैं बड़े दूख के साथ बताना चाहता हूँ इन लोगों ने एक जुट का बुलिंदा करे है वो कह रहे हैं पाकिस्तान में कहां अत्याचार हो रहा है अरे केजरिवाल आँख खोल कर देख लो राहूल जी सोनिया जी आँख खोल कर देख लो परसो ही नानकाना साथ के से पवीत्रस्तान पर हमला करकर सीख भाईयों को आतंकित करने का काम पाकिस्तान ने करा है यह जवाब है उन सारे लोगों को जो C.A. का विरोट कर रहे हैं मुझे बताइए कल को नानकाना साथ पर जिन पर हमला हुआ वो सीख भाई यहाँ है तो कहा जाएं वो बारत में आएंगे या कहा जाएंगे नित्रो यह लोग जूट फेला रहे हैं भारतिय जन्ता पार्टी के कारकरताओं ने दिली के घर घर में जाना पड़ेगा और इनको विरोज करने की आदत पड़ी है वोट बैंक की पोलिटिक्स करने की आदत पड़ी है हम दारा 370 हटाते हैं वो कहते हैं मत हटाओ मत हटाओ 35 मत हटाओ मुझे बताओ भया दारा 370 हटानी चाहिए या नहीं हटानी चाहिए जोर से बोलो हटानी चाहिए नहीं हटानी चाहिए कस्वीर भारत माता का अभिनंग बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए मोदी जिने 1370 हटाई ये इसका विरोध करें हमने कहा त्रिपल तलाख हटा दो दुनिया के कई मुस्लिम देशों में त्रिपल तलाख नहीं है मुस्लिम माता और बेनों पर अत्याचार हो रहा है उनके मानव अधिकार का हनन हो रहा है ये कह रहे हैं नहीं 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 त्रिपल तलाख मठ थाईए राहूल वावया उल्धूल स्टेटमेंट दे देते हैं प्रियंकाजी मैदान में आ जाती है अभी अभी कहती है कि मैं दंगाईयों के साथ हूँ जिनोंने दंगा कराय है उनके घर पर जाकर उनको कहुंगी कि आपका कोई दोस्ट नहीं मित्रों मुझे बताओ आप सब तिपल तलाख हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए जोर से बोलो रोध करती थी सुप्रीम कौट ने सुप्रीम कौट ने एक ठैसला दिया कि तीन महिने के अंदर राम जुन्म भुमी बननी पर मंदीर बनना चाहिए और मित्रो देश के करोडों लोगों के दुनिया के करोडों लोगों की उचाए मैं इसके करोडों लोगों की उचाएं दुनिया के करोडों लोगों की उचाएं दुनिया के करोडों लोगों की उचाएं ती कि जहां भगवान श्री राम का जन्म हुआ था उसी इस्तान पर भव्य राम मंदीर का निर्मान होना चाहिए मुझे बताओ मित्रो होना चाहिए और नहीं होना चाहिए जोर से बोलो होना चाहिए और नहीं होना चाहिए एक कॉंग्रेस पार्टी इसका भी विरोज कर रही है मित्रो पुलवामा उरी और पुलवामा में पाकिस्तान के अतंकवादियों ने हमला किया हमारे जवान सहीद होगे नरेंद्र मोदी जी ने एस्ट्राइक करी शर्दीकल स्ट्राइक करी पाकिस्तान के घर में गुझकर आतंकवादियों काट खुड़दा खुड़दा भुला रहे राहूल बाबा राहूल बाबा विरोज कर रहे हैं केजरी वाल जी साबीती मांग रहे हैं मुझे बताओ भईयो एस्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए सुनाई नहीं पड़ता है जोर से बोलो होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए वित्रो ये अपनी वाट बैंक की पोलिटिक्स के लिए सर्जीकल स्ट्राइक और एर्ष्ट्राइक करने की ना बोलते हैं ये कॉंग्रेस पार्टी और आप पार्टी वाट बैंक की पोलिटिक्स कर रही है जवाला नहरु इनिवर्षिडी में कुछ पाक तरफी युवानों ने नारे लगाए बारत तेरे टुकडे होंगे एक हजार इंसा अल्ला इंसा अल्ला हमने उनको जहल की सलाकों के पिछे डाला अब ये टुकडे टुकडे गेंग जो चाहती है कि ऐसे लोग जो भारत के टुकडे हो इसका समर्धन करती है ये टुकडे टुकडे गेंग के सदस्या स्री केजरीवाल अभी प्रोसीक्यूशन की परमिस्ण नहीं दे मित्रो मुझे कहो जो भारत माता के टुकडे करने की बात करे उसको सलाकों के पिछे डालना चाहिए नहीं डालना चाहिए जोर से बोलो डालना चाहिए नहीं डालना चाहिए मित्रो अभी अभी अंट में मोदी जी ने सिटिजन सिप एमेंडमेंट बिल लाए इसका भी विरोज किया मैं आज दिल्ली के कारेकरताओं को कहना चाहता हूँ सारे दली भाईयों बेनों के घर पर जाए सारे सीख भाईयों बेनों के घर पर जाए सारे सरनार्थी भाईयों बेनों के घर पर जाए कि मोदी जी पाकिस्तान और बंगलादेश से आये हुए दलीत सीख हिंदू सब सरनार्थियों को नागरिक्ता देना चाहते हैं और दलीत विरोधिक केजरिवाल और दलीत विरोधिक कॉंग्रेस पार्टी इसका विरोध करेंगी मुझे बताओ जो वहां से प्रसाडित होकर आ उनको नागरिक्ता देनी चाहिए और नहीं देनी चाहिए जोड़ते वह लोग देनी चाहिए और नहीं देनी चाहिए आप इसके समर्धन में हो या नहीं हो मित्रो भारतिय जन्ता पार्टी ने एक तोल फ्री नंबर चालू करा है यहां कितने लोग मोबाईल के साथ आए जरा मोबाईल उपर करिए सब लोग करें मोबाईल उपर निकालिए जरा सब लोग निकालिए मैं एक नंबर दो बार बोलूँगा दस अंका नंबर है सब ने डायल करना है मैं बोलता हूँ आप बोलिए और जन्त संपर्ट में भी जहां जहां जा रहे है वहीं से वो नंबर डायल कराना है मैं नंबर जोर से बोलता हूँ आठ आठ छे छे आठ आठ छे छे दो डायल कर दीजिए हो गया मैं फिर से एक बार बोलता हूँ दस अंका नमबर है दो बार आठा छे छे दो आएगा दोनों भर डवना हैं आठ छे छे दो आठ छे दो आठ छे छे दो दबा दिया सबने तो आपका समर्ठन नरेंद्र मोदी जी के पास पहुँच गया है वईया आप सी एक एसाथ हो वो पहुं चूदा इस नंबर के लिए भी कल से अप्पाय फेलाई जा रही है कि ये नंबर नेटफ्लिक्स कोई चैनल है उसी का नंबर था मित्रों मैं साफ कर देना चाहता हूँ ये नंबर कभी भी नेटफ्लिक्स चैनल का नहीं था ये सुद्ध रुप से C.A. के समर्थन में भारतिय जन्ता पार्टी का नंबर है नरेंद्र मोदी का समर्थन करने का नंबर है आप गुमराह मताईए भाईो वेनो मैं आज आपके अध्यक्से नाते आप सभी से कुछ मांगने आया हूँ मुझे बताओ आप मैं आप से कुछ मांगना चाहता हूँ आप दोंगे या नहीं दोंगे बताओ जरह पहले जोर से बोलो दोगे या नहीं दोगे मित्रवाद डिल्ली के सभी कारकता है उनका मैं आखवान करना चाहता हूँ के चुनाव सभाव से नहीं लड़ना है ये सुभाव रेलियों से नहीं लड़ना है ये चुनाव बड़े-बड़े होल्डिंग और पोस्टर से नहीं लड़ना है ये जरूर लगएंगे मोदी जी बी सभा करेंगे नडड़की बी करेंगे राजनास जी नितिन जी बी करेंगे मगर मैं आपके अध्य से नाते हर एक मोहले में जाकर ग्रूप मिटिंग करने की सुरुआज करऊगा हर एक घर को संपर करने की आप बताओं आप बताओं आप लोग भी हर घर में जाकर नरेंद्र मोदी जी का संदेश पहुचाओगे जड़ा जोड से बोलो पहुचाओगे केजरीवाल के जूट का परदा भास करोगे राहूल बाबा की देश विरोदी निच्यों को उजागर करोगे जो नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली के लिए किया है वो बताओगे केजरीवालती ने जो दोखा दिया है उसको बताओगे 20 साल से सरचार नहीं बनिये हमारी 20 साल से मैं आज आपको आख़वान करने आया हूँ कि इस बार इतनी प्रचंद सक्ति का अनुभाव कराईए कि 20 साल के बाद दिल्ली के अंदर भारतिये जंता पार्टी का जंडा फैर जाए जंडा फैर जाएंगे मेरे साथ मेरे साथ सभी लोग अपना हाथ उठाएंगे हाथ उठाईए जोर से हाथ उठाईए और देश की रक्सा का संकल करकर मुठी बीचे मुठी और प्रचन्द आवाद से मेरे साथ बोलिये बारत मता की वन्डे मातरम भारेट माता की वंदे भार्तिय जन्दा पार्टी भार्तिय जन्दा पार्टी वंदे वंदे अमयंत में पार्टी के महामंत्री रविंदर जी से निवेदन कर रहा हूं सभी कारेकर्टाओं का और सभी पर रहुल प्रियांका ने गुम्रा किया है देश को तो रहुल प्रियांका ने गुम्रा कर दंगे कराए है या रोप यहां पर अमयच्चुआ ने लगाया है तो जोड़दार हमला C.A. को लेकर कॉंग्रेस पर यहां पर अमयच्चुआ का देखने को मिला है और विन्होंने इस दुरान का है कि अल्ब संखकों को भड़काने का काम विपक्ष के जरिये किया जा रहा है विपक्ष ने 370 जपल तलाक का विरोध किया और अब C.A. का विरोध ही किया जा रहा है